हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे VISTAS बुक का chapter seven Evans tries an O level by Colin Dexter. First of all मैं आपको बता दूं ये ओ लेवल एग्ज़ाम क्या है। ये जर्मनी लैंग्वेज का ऑर्डिनरी लेवल का एग्ज़ाम है। इस चैप्टर की स्टोरी एक क्रिमिनल के अराउंड रहती है जो कई बार जेल से भागने में कामयाब हुआ है। स्टोरी रिलेट करती है उसके आखिरी बार भागने की कोशिश से। इवांस इस चैप्टर का मेन कैरेक्टर है। वह डिसाइड करता है कि वह ओ लेवल की एग्ज़ाम क्रैक करेगा। इवांस तीन बार जेल से भाग चुका है, इसलिए उसे इवांस the break कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Evans the break. Governor उसका क्रिमिनल बैकग्राउंड जानने के बाद उसे ओ लेवल एग्ज़ाम की परमिशन दे देते हैं, लेकिन गवर्नर उसे भागने का कोई चांस नहीं देना चाहते, इसलिए उसके रेजर वगैरह कलेक्ट करवा लेते हैं, जिससे वह शेविंग वगैरह करता है और वह उसका एग्ज़ाम भी प्रिजन में के अंदर ही कंडक्ट करवाते हैं ताकि वह भाग ना सके। अगले दिन सुबह साढ़े आठ बजे इवान के पास दो विजिटर्स आते हैं, स्टीफन एंड मिस्टर जैक्सन। वह कहते हैं कि तुमने ये जो रेड कलर की हैट पहन रखी है उसे उतार दो, क्योंकि ये जो हैट है ये बहुत ही ख़राब लग रही है। इवांस मिस्टर जैक्सन से कहता है कि यह मेरी लकी हैट है, आज तक मेरे जीवन में जो कुछ भी अच्छा हुआ है मैं इसी हैट की वजह से हुआ है, मैं इसे नहीं उतारूंगा, आप मुझे इसे पहने रहने की परमिशन दें। तो उसे उस हैट को पहने रखने की परमिशन दे देता है। इवांस कहता है और आप अच्छी तरह से जानते हैं आज मेरा जर्मन टेस्ट है, तो I hope ये मेरे लिए गुड लक लेकर आए। इवांस को पता था कि मिस्टर जैक्सन कहीं ना कहीं एक सॉफ्ट पर्सन है, वह एग्री कर जाएंगे और होता भी यही है, वह एग्री कर लेते हैं। फिर सुबह आठ पैंतालीस पर मैकलेरी, जो इवान के इन्विजिलेटर होंगे, अपने घर से निकल पड़ते हैं। एक सूटकेस में बहुत सा बहुत सारा ज़रूरी का सा, ज़रूरत का सामान लेकर, वो सामान होता है sealed question paper envelope, paper knife, special authentication card, yellow invigilation form, a Bible and a copy of the church Times. Evans की ये दो घंटे की परीक्षा नौ पंद्रह पर स्टार्ट होनी थी। गवर्नर किसी भी प्रकार की ऊंच नीच नहीं चाहते थे, इसलिए रूम में रिकॉर्डर लगा दिया जाता है जिससे जर्मन जिससे गवर्नर डायरेक्ट सब बातें सुन सके, यानी वह उससे डायरेक्टली कनेक्ट रहे। स्टीफन और जैक्सन को ऑर्डर मिलता है कि मैकलेरी इन्विजिलेटर को भी अच्छे से चेक किया जाए, तो उनकी पेपर नाइफ ले ली जाती है, जिस एक पेपर नाइफ उनके पास होती है वो भी वो कलेक्ट कर लेते हैं ताकि ताकि इवांस इन्विजिलेटर को हार्म ना पहुंचा सके और भाग ना सके। फाइनली 9:25 AM पर एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाता है। मैकलेरी इवांस को कुछ डिटेल्स फिल करने को कहते हैं। वो डिटेल्स होती हैं name of the paper zero two one one, index number three one three, centre number two seven one.
Then Evans का एग्ज़ाम शुरू हो जाता है और स्टीफन बार बार सेल में झांक कर देखता रहता है कि कहीं कोई गड़बड़ तो नहीं है। तभी एग्जामिनेशन बोर्ड से गवर्नर को कॉल आता है कि किसी ने पेपर के अंदर करेक्शन स्लिप रखी नहीं, जो कि बहुत ज़रूरी थी। उनको लगता है कि ये कॉल कोई फेक कॉल लगती है। उन्हें डाउट होता है। वो वापस एग्जामिनेशन बोर्ड में कॉल करते हैं और वो कॉल बिजी जाने लगती है, तो उन्हें लगता है कि हाँ ये फेक कॉल नहीं है, this is a real call. Correction slip slip Evans को दे दी जाती है। उस करेक्शन स्लिप में लिखा होता है page three line fifteen fourth word. Page three पे लाइन फिफ्टीन में फोर्थ वर्ड है, वह है गोल्डनन, ना कि गोल्डन। वर्ड, इन दो वर्डों के बीच का करेक्शन उसमें होता है। कुछ देर बाद गवर्नर को कॉल आती है, दोबारा से कॉल आती है मजिस्ट्रेट कोर्ट से कि उन्हें एक प्रिजन मैन चाहिए और प्रिजन ऑफिसर्स, कुछ प्रिजन ऑफिसर्स भी चाहिए। उन्हें फिर से फेक कॉल का डाउट होने लगता है। फिर से गवर्नर को, गवर्नर फिर से मजिस्ट्रेट कोर्ट में कॉल करते हैं और उन्हें फिर से यकीन हो जाता है कि हाँ ये असली कॉल है, ये कोई फेक कॉल नहीं है। फिर गवर्नर दोबारा से अपना ध्यान इवांस की तरफ लगाते हैं और रिकॉर्डर अपना रिसीवर ऑन करते हैं और रिकॉर्डर सुनने लगते हैं। तभी गवर्नर की तरफ से स्टीफन के लिए कॉल आता है कि एग्ज़ाम ख़त्म होने के बाद मैकलेरी को बाहर दरवाजे तक छोड़ने जाया जाए और इवांस, इवांस को लॉक करके जाए। फाइनली एग्ज़ाम 11:25 AM पर ख़त्म हो जाता है। फिर स्टीफन कैंटीन जाने से पहले एक बार इवांस को चेक करने के लिए आता है। जैसे कि हम अगर रात को सोते हैं तो अपने दरवाजे चेक करते हैं कि बंद हैं या नहीं हैं, तो इसी तरह वो भी अपने डाउट को क्लियर करने के लिए इवांस को चेक करने आता है। वह झांकता है हॉल में से और एकदम चिल्लाता है, ओ नो, और देखता है एक आदमी चेयर पर पड़ा होता है खून से लथपथ। उसे लगता है इवांस मैकलेरी को हिट करके उसके कपड़े पहनकर भाग गया है। जब मैकलेरी को देखा जाता है तो वह कहता है कि मुझे कुछ नहीं हुआ, जल्दी से करेक्शन स्लिप लेकर करेक्शन स्लिप लेकर आओ। करेक्शन स्लिप लाई जाती है और उस पर पता चलता है कि एक और स्लिप लगी हुई थी और उस पर लिखा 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 होता है इवांस फॉलो दी प्लान, और यह भी लिखा आता है कि मैकलेरी की ज़्यादा ज़ोर मैकलेरी को ज़्यादा ज़ोर से हिट ना करें। मैकलेरी बार बार कहता है मुझे पता है इवांस कहाँ गया है, वह एल्सफील्ड वे की तरफ गया है, और वह इवांस को ढूंढने लगते हैं और सुपरिटेंडेंट स्टीफन और जैक्सन को बहुत डांट लगाते हैं कि तुमने उसके रूम की चेकिंग अच्छे से नहीं की, उसके पास एक पादरी का सामान आखिर कहाँ से कहाँ से आया उस पर पादरी का ये सब सामान। फिर मैकलेरी और पुलिस ऑफिसर उसे ढूंढने जाते हैं और थोड़ी देर में मैकलेरी को हॉस्पिटल छोड़कर पुलिस खुद ही इवांस को ढूंढने लगती है। तब सुपरिटेंडेंट हॉस्पिटल फ़ोन करके पूछता है तो वहाँ से पता चलता है वहाँ कोई आया ही नहीं। सुपरिटेंडेंट ऑफिसर सर पकड़कर बैठ जाता है और जब उसे समझ आता है कि असली मैकलेरी तो जेल तक आया ही नहीं, उसे उसके फ्लैट में ही बांधकर मुंह पर टेप लगाकर बंद कर दिया गया था। जो इन्विजिलेटर आया था वह इवांस का ही कोई फ्रेंड था और जो खून से सना हुआ आदमी था वह ही रियल इवांस था, जिसे उन्होंने अपने आप ही जेल से बाहर छोड़ा था। डिटेक्टिव कार्टर के साथ इवान ने एक दिन पहले ही अपने बाल छोटे-छोटे काट लिए थे ताकि वह मैकलेरी जैसा दिख सके। इवांस फिश एंड चिप्स खाता है और गोल्डन, गोल्डन लियन होटल में चला जाता है। होटल के रिसेप्शन पर एक नई लड़की होती है। इवांस उससे कहता है कि मैं सुबह जल्दी आऊँगा तो मुझे केवल ब्रेकफास्ट चाहिए होगा। इवांस जैसे ही अपने रूम में पहुंचता है उसके सर पर कुछ हिट करता है और, और सामने बैठे होते हैं गवर्नर, जिसे वह कतई देखना नहीं चाहता। यानी गवर्नर उसकी लोकेशन का पता लगाकर उससे पहले ही होटल रूम में पहुंच जाते हैं और वह एकदम एमेज हो जाता है, हैरान हो जाता है और कहता है आपने करेक्शन स्लिप से पता लगाया। दोनों एक दूसरे की तरफ देखकर स्माइल करते हैं। गवर्नर उससे पूछता है कि तुम ब्लड कहाँ से लेकर आए? वह कहता है ब्लड ट्यूब में था और वह पिग का ब्लड था और उसमें 3.8% इंसान का खून मिला हुआ था। गवर्नर पूछता है तुमने प्लान किसके साथ मिलकर बनाया, तुम्हारे पास तो कोई आता जाता भी नहीं था। वह कहता है मेरे कई दोस्त हैं जैसे कि जर्मन टीचर, और दोनों बाहर आते हैं। बातें करते करते दोनों रूम से, होटल से बाहर आने लगते हैं। जब दोनों होटल से बाहर आ रहे होते हैं तो रिसेप्शनिस्ट लड़की कहती है गवर्नर से पुलिस बाहर और इवांस की पुलिस बाहर खड़ी हुई है आपके वेट में, और इवांस को आंख मारती है और इवांस भी बदले में उसे आंख मारता है। इवांस सोचता है आज तो मेरा दिन बन गया। इवांस को हथकड़ी लगाई जाती है। फिर इवांस गवर्नर से पूछता है कि आपको अच्छी खासी जर्मनी आती है, मुझे लगता है कि अब मुझे इटालियन ओ लेवल का कोर्स भी करना चाहिए। पुलिस इवांस की हथकड़ी खोल देती है और इवांस से ड्राइवर कहता है कहाँ जाना है। इवांस कहता है व्हाट अबाउट न्यूबेरी। यहाँ पर फिर, फिर ट्विस्ट आ जाता है स्टोरी में, यहाँ पर फिर से एक नया ट्विस्ट आ जाता है। ये गाड़ी ड्राइवर, ये गाड़ी ड्राइवर और पुलिस ऑफिसर तीनों ही इवांस के फ्रेंड थे, जो कि, उम, अ, जो ड्राइवर था वो भी इवान का फ्रेंड था और गाड़ी वगैरह भी उसके दोस्त ने ही अरेंज कराई हुई होती है। यानी कि यहाँ पर भी इवांस की ही जानने वाले आते हैं और उसे बचाने की पूरी कोशिश करते, करते हैं। इस तरह इवांस दोबारा बचने में कामयाब हो जाता है। तो ये थी हमारी चैप्टर 7 की समरी। आई होप आपको समझ में आई होगी। So don't forget to like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you.